Guys welcome on EduTechno Mitra channel. दोस्तों आपके अपने चैनल EduTechno Mitra पर आपका एक बार फिर स्वागत है। कल हमने किया था दिसंबर 2018 का ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का पेपर। आज हम करेंगे दिसंबर 2019 एग्जामिनेशन का सेट ए, जो कि ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन चौदहवीं थी। ये हम पाँच पेपर कर रहे हैं और पाँच पेपर में 500 क्वेश्चन हो जाएँगे और इनमें से 15 से 20 प्रतिशत क्वेश्चन आएँगे जो आपको 40 परसेंट से ज़्यादा स्कोरिंग करा देंगे, इसलिए इन पेपरों को अच्छी तरह तैयार कर लें। आइए शुरू करते हैं हम आज का पहला question. Number one, which one of the following sentence is correctly method. निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य सही तरह से लिया गया है? तो इसकी राइट ऑप्शन है D. In India consideration must follow from promisee or any other person. यानी जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है अठारह सौ बहत्तर, उसके अनुसार प्रोमिजी को कोई कंसिडरेशन या उसके भी आप पे कोई तीसरा पर्सन कंसिडरेशन देगा तभी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड माना जाएगा। इसलिए क्वेश्चन एक का सही आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर दो, assertion a collateral transaction to wagering are valid. Wagering होता है जुआ खेलना या बाजी लगाना, जैसे घोड़ों की रेस पे बाजी लगा देना। तो उसमें कह रहे हैं कोलेटरल ट्रांजैक्शन कि उसके तहत की गई ट्रांजैक्शन जो है ना वैलिड है, सही है। और रीजन भी आर दिया है, इसमें है only wagering agreements are declared void. जो वेजरिंग एग्रीमेंट है ना वो वॉइड है अंडर सेक्शन थर्टी, जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उसके धारा तीस के तहत ये वेजरिंग एग्रीमेंट वॉइड है। अब आगे कोड, तो इसमें चार ऑप्शन दी गई हैं, चार में से इसका सही आंसर है D. Both A and R are true, दोनों ट्रू है, and R is correct explanation of A. A की जो असर्शन है उसकी आर जो है ना करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, सही तरह दर्शा रहा है, इसलिए करेक्ट आंसर इज डी. तीसरा क्वेश्चन, टर्म होल्डर इंक्लूड। जो होल्डर है, होल्डर की जो डेफिनेशन दी गई है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, ए पेई यानी जिसने पेमेंट करनी है, दी बैरियर एक बैरियर करने वाला, और इंडोर्स जिसने इंडोर्समेंट करनी, ये तीनों ही होल्डर की डेफिनेशन में आते हैं, इसलिए इसका सही आंसर है D, all of the above. अब है हमारा चौथा क्वेश्चन, इसमें है under the dissolution of a Muslim marriage act 1939, यानी जो मुस्लिम मैरिज एक्ट उन्नीस सौ उनतालीस है उसके तहत विवाह का विच्छेद होना, dissolution. A Muslim wife can seek dissolution of marriage, यानी शादी का समाप्त होना, if the husband fails to perform marital obligation, अगर पति मैरिटल विवाह संबंधी ऑब्लिगेशन परफॉर्म करने में फेल रहता है तो इसकी लिमिटेशन है तीन साल। अगर तीन साल तक ऐसा रहता है तो मैरिज जो है डिजॉल्व हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है five, the concept of curative petition was introduced by the Supreme Court of India in the case of. तो कह रहे हैं जो क्यूरेटिव पिटीशन है, यानी किसी भी जजमेंट से आप संतुष्ट नहीं हो तो उसके अगेंस्ट क्यूरेटिव पिटीशन डलती है एक लास्ट में, ये लास्ट अपॉर्चुनिटी होती है प्रेसिडेंट को अपील करने से पहले। तो ये कंसेप्ट किस जजमेंट के तहत इंट्रोड्यूस किया था? पांच का राइट आंसर है ए, रूपा अशोक हुर्रा वर्सेस अशोक हुर्रा। ये पति पत्नी के बीच में एक केस था, ए I R दो हज़ार दो सुप्रीम कोर्ट सत्रह सौ इकहत्तर, इसमें ये कंसेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया। ये पेपर जो हम सॉल्व कर रहे हैं ये सेट ए है सितंबर 2019 की चौदहवीं ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन का। अगला क्वेश्चन है छः, right to free legal aid was recognized as a fundamental right under article 21 of Indian Constitution in the case of, किस केस में जो है फ्री लीगल एड का राइट, फंडामेंटल राइट रिकग्नाइज्ड किया था? इसका राइट आंसर है B, M H Hoskote versus state of Maharashtra. अगला क्वेश्चन है सात, the case of Mohammad Allahdad Khan versus Mohammad Ismail Khan is related to, इस केस जो है किससे रिलेटेड था? एक्नॉलेजमेंट ऑफ पैटर्निटी। पैटर्निटी एक खास मुद्दा होता है मुस्लिम मैरिज एक्ट में, उसमें जो पत्नी जो है ना, अगर पति अगर मैरिज डिजॉल्व हुई तो तीन महीने तक शादी नहीं कर सकती, और अगर पति एक्सपायर हुए हैं तो साढ़े चार महीने तक वो शादी नहीं कर सकती। पैटर्निटी को डिसाइड करने के लिए ये पैटर्निटी के ऊपर ही केस था, इसलिए सात की जो है ना राइट आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है, in which of the following cases the Supreme Court was in 2017 declared pronouncement of talaq three times at a time by a Muslim husband as unconstitutional. जो ये मुस्लिम समाज जो है तलाक तलाक करके तीन बार बोल के अपने आप को तलाक देना बताता था, उसको रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में सायरा बानो थी उसको मेंटेनेंस अलाउ की थी। अगला क्वेश्चन है और आठ का जो है राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है nine, mesne profit of property means, mesne profit of property, mesne profit of property क्या है इसमें ये बताना है। ये है those profits by which person in wrongful possession of such property actually received or might have received therefrom together with interest on such profit. यानी एक ही प्रॉपर्टी और बी रॉन्गफुल पोजीशन पे बैठा है और जिस प्रॉपर्टी से जो फायदा उठा रहा है वो मैसने प्रॉफिट है। नाइन का राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है ten, which of the following is not a legal representative. इनमें से लीगल कौन सा लीगल रिप्रेजेंटेटिव नहीं है? एग्जीक्यूटर एंड एडमिनिस्ट्रेटर ये तो हैं, हिंदू को पार्सनर प्रॉपर्टी में सारे लीगल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। जो क्रेडिटर है, क्रेडिटर लीगल रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, इसलिए इसका राइट आंसर है सी, क्रेडिटर। अगला question eleven, public interest litigation is a relaxation of which of the following requirement. जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन में किसकी रिलैक्सेशन दी गई है? ये है लोकस स्टैंडी। इसमें लोकस स्टैंडी का कोई इश्यू नहीं होता, आप पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहीं भी डाल सकते हो। अगला क्वेश्चन, अब बारहवां question, which of the following is not a case of public interest litigation. ये जो नीचे चार केस दिए गए हैं उसमें से कौन सा पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन पर नहीं है? तो बारह का सही आंसर है A, Kesavananda Bharati versus state of Kerala. ये पीआईएल से संबंधित नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रिएम्बल से संबंधित केस है, इसलिए बारह का सही आंसर है A. Question number thirteen, which of the following can be done by a senior advocate in accordance with the rules of Bar Council of India. Bar Council of India जो रूल बना रखे हैं, सीनियर एडवोकेट क्या कर सकता है? तेरहवें का A, make concession on behalf of client and on instructions from junior advocate. From junior advocate अगर क्लाइंट के बिहाफ पे जूनियर एडवोकेट फीस में कंसेशन की रिक्वेस्ट करता है तो सीनियर एडवोकेट कंसेशन दे देता है। तो तेरहवें का राइट आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर चौदह, which one of the following is true about Latin maxim. एक मैक्सिम है उबी जस इबी रिमेडियम, इसका क्या मतलब है? चौदहवा का राइट आंसर ए है, where there is right there is remedy, यानी जहां आपका अधिकार है वहीं आपका समाधान मिलेगा। अगला क्वेश्चन है fifteen, the Latin word injuria sine damnum literally means. ये कल के क्वेश्चन में भी आया था और हमने 2017 में किया था, 2017 का पेपर हल किया था, उसमें भी था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस मैक्सिम का मतलब है infringement of legal rights without damages, बगैर किसी नुकसान के लीगल राइट का इंफ्रिजमेंट करना। अगला क्वेश्चन है sixteen, the provision relating to claims tribunal is given under motor vehicle act, यानी मोटर व्हीकल एक्ट में क्लेम जो है ट्रिब्यूनल में दिए जाते हैं कौन से सेक्शन के तहत? सेक्शन 165 से 175 हैं मोटर व्हीकल एक्ट के, उसके तहत क्लेम डिसाइड होते हैं अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है। तो इसका right answer A, section 165 to 75। अगला क्वेश्चन है 17, रूल ऑफ लॉ मीन्स, यानी रूल ऑफ लॉ का मतलब है इक्वलिटी बिफोर the law, कानून के सामने समानता, supremacy of the law, law ही सर्वोत्तम है, और प्रीडोमिनेंस ऑफ लीगल स्पिरिट, जो ना कानूनी आत्मा का प्रीडोमिनेंस होना चाहिए, यानी ये तीनों ही ठीक हैं। तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ दी अबो। अगला क्वेश्चन है the purpose of writ of quo warranto. ये छह रिट होती है हमारी, उसमें से क्वो वारंटो भी एक रिट है और इसकी ऑप्शन इधर तो ए दी हुई है, आगे और देखना अठारह की एक ऑप्शन तो उधर चली गई थी, वो भी राइट थी। To restrain public authority to do illegal act, to oust illegal occupant of a public post. तो इसका सही आंसर है all of the above, D जो है करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है 19, writ of certiorari can be issued against. जो सर्सरारी की रिट इश्यू कराते हैं सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट से, हाई कोर्ट से, तो वो होती है judicial and quasi judicial bodies के अगेंस्ट। इसलिए 19 का जो राइट आंसर है ए है। अगला क्वेश्चन है 20, Supreme Court of India held that it is permanent obligation of every member of a medical profession, यानी जो भी डॉक्टरी प्रोफेशन से जुड़े हुए हैं उन सभी सदस्यों का ये स्थायी ऑब्लिगेशन है, आइदर गवर्नमेंट और प्राइवेट, चाहे सरकारी नौकरी करते हैं चाहे प्राइवेट में, to give medical aid to every injured, सभी घायल आदमियों को दवाई आदि की सहायता, ब्रॉट फॉर ट्रीटमेंट इमीडिएटली, जैसे ही उनको इलाज के लिए उनके सामने लिया जाता है तो उनको इनका इलाज करना चाहिए without waiting for, for procedural formalities in the case of. इस बात को किस केस के तहत डिसाइड किया है सुप्रीम कोर्ट ने? ये है Parmanand Kalra versus Union of India. इसमें जो मेडिकल स्टाफ था वो प्रोसीजरल फॉर्मेलिटीज में पड़ गया था और जो इंजर्ड पर्सन था उसको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। अगला क्वेश्चन है 21 number, Supreme Court of India has issued the direction to make the CBI independent agency so that it can function more effectively and investigate crime and corruption at high places. माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि सीबीआई को जो है ना इंडिपेंडेंट बना दो, इस पर किसी भी सरकार का कंट्रोल नहीं होना चाहिए, ताकि वो हाई लेवल के जो पब्लिक जी, सार्वजनिक जीवन में करप्शन है, क्राइम है, उनको अच्छी तरह से ये प्रभावी रूप से इन्वेस्टिगेट कर सके। तो ये किस केस में डिसाइड किया? ये चार ऑप्शन है आपके पास है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने Vincent Narayan versus Union of India case में ये बातें कही थी। अगला क्वेश्चन है 22, One of the following statement is not true, which one is that. नीचे दी हुई स्टेटमेंटों में से एक स्टेटमेंट जो है सत्य नहीं है, वो कौन सी है आपने ये बताना है। तो 22 का सही आंसर है A. Confession by one co accused implicating other co accused would be proved. नहीं, ये प्रूव नहीं माना जाएगा। एक आदमी कन्फेशन कर लेता है तो उसका दूसरे एक्यूज से कोई लेना देना नहीं, इसलिए 22 का सही आंसर है A.
The Kashmira Singh
Versus state of MP is a leading case on.
ये
कल के पेपर में भी आया हुआ था, जो अपना उसका दिसंबर 18 का था उसमें भी आया था। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये केस था Kashmira Singh versus state of MP.
Confession of a
co accused, जो ऊपर वाला क्वेश्चन है उसी से रिलेटेड है। एक को एक्यूज द्वारा जो है ना जुर्म कबूल करने के ऊपर ये।
अब चौबीसवां क्वेश्चन है,
Which of the following fact is not relevant in civil and criminal cases under section 8 of the Indian Evidence Act? Indian Evidence Act की धारा 8 के तहत अटेम्प्ट जो है ये रिलेवेंट फैक्ट नहीं है।
अगला क्वेश्चन है
B T N A stands for, यानी बी टी एन ए की फुल फॉर्म क्या है वो बताना है आपने। इसका सही आंसर है B, best alternative to a negotiated agreement. Best alternative, B से बेस्ट है और टी से बी टी से बेस्ट है, एन से नेगोशिएशन और ए से negotiative, best alternative to a negotiated agreement, इसका ये रहा आंसर है बी।
बी से बेस्ट, agreement,
अगला क्वेश्चन है 26, section 9 of the Arbitration and Conciliation Act 1996 deals with. Section 9 जो है आर्बिट्रेशन एंड कंसिलिएशन एक्ट 1996 का किसको डील करता है? Interim measures by the court. 26 का सही आंसर है ए।
27,
For the first time in India income tax was introduced by Sir James Wilson in the year. 1860 में सबसे पहले इनकम टैक्स लागू हुआ था। ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हो चुका अब तक बार एग्जामिनेशन।
28,
In which case Justice J C Shah of Supreme Court observed, since by the exercise of the power a serious invasion is made upon the rights, privacy and freedom of the taxpayer. Taxpayer के राइट ऑफ जो उनकी गोपनीयता और स्वतंत्रता है उस पर सीरियस इन्वेशन, उस पर जो है ना वो एक तरह कब्जा कर लिया। The power must be exercise strictly in accordance with law. कानून के अनुसार जो है ना पावर को एक्सरसाइज करना चाहिए, only for the purpose of, केवल उसी उद्देश्य के लिए जिस उद्देश्य के लिए कानून बना है, कानून के द्वारा उसको अथॉरिटी को ऑथराइज किया है।
ये किस केस में डिसाइड किया था सुप्रीम कोर्ट ने? ये केस था आईटीओ वर्सेस सेठ ब्रदर्स, काफ़ी फेमस केस था और सेठ ब्रदर के नाम से जो नहीं प्रसिद्ध हुआ था केस। अगला क्वेश्चन है उनतीस, which of the following statements are true, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सत्य है ये बताना है।
ये पहले चार स्टेटमेंट
दी गई हैं और इसके बाद ये ऑप्शनें दे रखी हैं। Minor contract can be ratified on attaining majority, ये ठीक है। Minor contract be ratified on attaining majority, ये भी लगभग ठीक है। Minors contract can be ratified jointly by both the parties to the contract, ठीक है। Minor is not liable under minors contract. अब इसमें जो कौन सा सही सबसे ज़्यादा सही है, तो उनतीस का सही आंसर है बी, जिसमें से minor contract be ratified on attaining majority, ये बात Minor is not liable under minor contract, ये भी सही है।
करेक्ट है।
तो ये बी आंसर सही है जिसमें दूसरी और चौथी ऑप्शन को दिया गया है।
उनतीसवें का सही आंसर
बी है। अगला क्वेश्चन है तीस, which one of the following sections of CrPC deals with irregularities which vitiate proceedings. जो इरेगुलरिटीज हैं, अनियमितताएं हैं, वो जो प्रोसीडिंग को विटिएट करती हैं, ये कौन सा सेक्शन है सीआरपीसी का?
सेक्शन 461 के तहत
इस बात का प्रोविजन है। तो तीस का सही आंसर है बी।
अगला क्वेश्चन है
इकतीसवां, which of the following is not an essential element of a decree. इनमें से डिग्री का कौन सा इसेंशियल एलिमेंट नहीं है, आपने ये बताना है। इकतीसवें में conclusive determination of the rights of party, ये तो एलिमेंट है डिग्री का। फॉर्मल एक्सप्रेशन ऑफ एडजुडिकेशन, ये भी एलिमेंट है। और ये सी जो है, an adjudication from which an appeal lies as an appeal from an order, ये जो है डिग्री का इसेंशियल एलिमेंट नहीं है, ये तो अपील डालने के बारे में बात कही गई है, इसलिए इकतीस का सही आंसर है सी। और बत्तीस है, which of the following is not a duty of an advocate to court.
जो एडवोकेट होता है वो ऑफिसर ऑफ कोर्ट होता है
और कोर्ट को गाइड करता है सही जजमेंट दिलाने के लिए, तो इसमें से इनमें बताना उसकी कौन सी ड्यूटी नहीं है। बत्तीसवें का सही आंसर ए है, to not commit breach of section 126 of the evidence act. Evidence act के सेक्शन 126 के तहत जो ना ब्रीच को कमिट नहीं करना है, ये उसकी ड्यूटी नहीं। तो अगला क्वेश्चन है तैतीस, इसकी राइट ऑप्शन है A. Which of the following rules of chapter 2 of part 6 of the Bar Council rule deals with the duty of an advocate in respect of any money received by him from the client? जो चैप्टर 2 है उसका पार्ट 6 है बार काउंसिल रूल का, तो किस रूल के तहत ये मेंशन किया गया? रूल 25। अगला क्वेश्चन है 34, under which of the following sections of CrPC provisions relating to police report is given. CrPC के किस धारा के तहत पुलिस रिपोर्ट का प्रोविजन किया गया है? ये सेक्शन है सीआरपीसी का एक सौ तिहत्तर दो की सब क्लास रोमन में वन है, यानी चौंतीस का सही आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है thirty five, which one of the following provision of CrPC deals with anticipatory bail, यानी अग्रिम जमानत लेने के लिए सीआरपीसी का कौन सा सेक्शन प्रावधान देता है? पैंतीस का सही आंसर है बी, सेक्शन 438 के तहत एंटीसिपेटरी बेल ली जा सकती है। अगला क्वेश्चन है thirty six, provision relating to cancellation of bond and bail bond is given under section, यानी बॉन्ड और बेल बॉन्ड का कैंसिल करने के प्रावधान सीआरपीसी के किस सेक्शन में है? सेक्शन 446 ए में है। तो 36 के राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन है 37, the provision relating to dowry is given under, dowry के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए किस सेक्शन के तहत प्रोविजन है? सेक्शन 304 बी ऑफ आईपीसी, इसके तहत कार्रवाई होती है। अगला क्वेश्चन है 38, which of the following section is design to curb infanticide, infanticides को ख़त्म करने के लिए किस सेक्शन में प्रावधान है? 38 का सही आंसर है डी, सेक्शन 315 ऑफ आईपीसी, आईपीसी की धारा 315 के तहत इसका प्रावधान है। अगला क्वेश्चन है 39, which order has been specifically enacted to protect the interest of minor and unsound mind, जो माइनर है, ना, नाबालिग हैं और, और जो दुरुस्त दिमाग के नहीं है, जिनके दिमाग पर प्रभाव है, सही दिमाग नहीं है, तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, अ, सीपीसी के किस ऑर्डर में प्रावधान है? ऑर्डर 32 में प्रावधान है to protect the interest of minor and unsound mind. तो 39 का सही आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है 40, which order of the CPC lays down generally rules governing pleadings in a court, court में प्लीडिंग करने के लिए सीपीसी का कौन सा ऑर्डर है जनरल रूल देता है? Order 6 of a civil procedure code. अगला क्वेश्चन है 41, second appeal under section 100 is applicable, किसी भी जजमेंट के खिलाफ दूसरी अपील सेक्शन 100 के तहत डाली जा सकती है। तो ये इसके राइट ऑप्शन है A, substantial question of law as formulated by the high court. High court ने जो भी क्वेश्चन ऑफ लॉ एस्टेब्लिश किया है उसके तहत डाली जा सकती है। अगला क्वेश्चन 42 है, which of the following is an infringement of a registered trademark, ये जो है पंजीकृत ट्रेडमार्क के, किसी के पंजीकृत ट्रेडमार्क का उल्लंघन, इन्फ्रिंजमेंट का मतलब उल्लंघन, तो ये इसमें ऑप्शन दी हुई है चार। एक कहता है use of a mark identical to the trademark, किसी के ट्रेडमार्क के मिलता जुलता निशान इस्तेमाल करना, टू गुड्स विदाउट ऑथराइजेशन, बगैर मंजूरी लिए उसके, और एडवर्टाइजमेंट ऑफ that trademark, उस ट्रेडमार्क के तहत एडवर्टाइजमेंट विज्ञापन देना, तो ये भी रेपुटेशन ऑफ द ट्रेडमार्क। और तीसरा है use of that trademark as a business name without authorisation, बिना किसी, ए, उसके ऑथराइजेशन के उसका इस्तेमाल करना। ये इन्फ्रिंजमेंट है, यानी तीनों के तीनों infringement of a registered trademark है। इसके लिए बयालीस का राइट आंसर है D, all of the above. अगला क्वेश्चन है forty three, a person undergoing life imprisonment if attempts, attempts to commit murder and hurt is caused thereby he may be punished with. अगर कोई पर्सन सजा याफ्ता है, वो मर्डर करने का अटेम्प्ट प्रयास करता है, तो उसको क्या सजा दी जा सकती है? Life imprisonment, B death, C imprisonment, D, यानी तीनों में से कोई भी सजा दी जा सकती है। इसलिए राइट आंसर है इसका ऑल ऑफ द अबो। अगला क्वेश्चन है residuary power in India may be exercise by parliament, parliament exercise करती है। अगला क्वेश्चन है forty five, the punishment to which offenders are liable under the provision of the IPC, यानी जो अपराधी हैं उनको आईपीसी के तहत कौन-कौन सी सजा मिल सकती, इनमें से कौन सी सजा मिल सकती है, यानी death and imprisonment for life, मृत्युदंड और उम्र कैद, बी में रिगोरियस इम्प्रिजनमेंट यानी जो कठिन जेल की सजा जिसमें काफ़ी हार्ड काम कुम कराते हैं, एंड सिंपल इम्प्रिजनमेंट साधारण कैद, और तीसरा है सी में forfeiture of property and fine, जुर्माना भी कर सकते हैं, प्रॉपर्टी भी उसकी फॉरफिट जब्त की जा सकती है। ये तीनों ही सज़ा इनमें से कोई भी दी जा सकती है, इसलिए all of the above right answer है। तो पैंतालीसवें का राइट ऑप्शन है डी। ये केस है McNaughton rules from the basis of law of a, यानी मैकनेटन रूल्स किसके ऊपर है? इनसेनिटी के ऊपर है ये, इसलिए B is the right answer. अगला क्वेश्चन है forty seven, the authentication to be effected by the use of asymmetric crypto system, यानी एसाइमेट्रिक क्रिप्टो सिस्टम का यूज करना और hash function is known as, ये किसमें इस्तेमाल होते हैं? ये होते हैं डिजिटल सिग्नेचर में।
आजकल सबको पता है कि डिजिटल सिग्नेचर से सारे काम हो रहे हैं, तो उसमें ये यूज होते हैं, इसलिए इसका सैंतालीस का सही आंसर है सी। अगला क्वेश्चन है 48, punishment for cyber terrorism under section 66 F shall be punishable, यानी साइबर टेररिज्म को आईटी एक्ट की धारा छियासठ एफ के तहत क्या सजा मिलेगी? इसका राइट आंसर है C, with imprisonment which may extend to imprisonment for life, यानी उसको सजा जेल हो जाएगी और जिसको उम्र कैद में एक्सटेंड भी किया जा सकता है। इसका अड़तालीस का सही आंसर है सी। अगला question 49, section two one of the industrial dispute act उन्नीस सौ सैंतालीस डिफाइन इंडस्ट्री मीन्स, इनमें से इंडस्ट्री कौन सी है? ये जो है ना दिसंबर 2018 में भी आया था क्वेश्चन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Number 1 business trade undertaking, number 2 manufacture और calling of employers, number 3 है included any calling service employment handicraft, और चौथा है industrial occupation of a workman. ये तो इंडस्ट्री के मीनिंग बताए हैं, अब इन ऑप्शन में से बताना है, यानी 1 एंड 2 भी ठीक है, 1 2 एंड 3 भी ठीक है, 3 एंड 4 भी ठीक है, तो इसका राइट आंसर आएगा D, all of the above, सभी डेफिनेशन सही थी। अगला क्वेश्चन है 50, which of the following provision of the Hindu marriage act 1955 incorporates the fault theory of divorce. Divorce की जो है ना फॉल्ट थ्योरी किस सेक्शन में प्रावधान का? Section 138, C is the right answer. अगला क्वेश्चन है 51, under the Hindu maintenance and adoption act 1956 which of the both following circumstances can a dependent enforce his right to maintenance against the transferee of an estate out of which he has a right to receive maintenance. इसमें चार ऑप्शन दी गई है। ए में only when the transferee has notice of such right, अगर ट्रांसफरी को ऐसे नोटिस का पता लगे। B only when the transfer is gratuitous, यानी ये ग्रेच्युटी के तौर पर दिया जाए। बोथ ए एंड बी, तो इसका इक्यावन का सही आंसर है सी। ए एंड बी दोनों एप्लीकेबल हैं, इसलिए इसका राइट आंसर है सी। क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है 52, which of the following courts tribunals can not entertain a public interest litigation. इनमें से कौन सी कोर्ट पीआईएल को नहीं एक्सेप्ट कर सकती? यानी ये तीन कोर्ट हैं, चौथा नॉन ऑफ द अबव, ये तो वैसे नहीं है। तो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल कैट, ये कैट के जुरिडिक्शन में नहीं आता पीआईएल, इसलिए ये नहीं ले सकती। अगला क्वेश्चन है a places man with a firearms at the outlet of a building and tells Z that they will fire at Z if Z attempts to leave the building. A is, इसमें से क्या हुआ? A wrongfully restrain Z, wrongfully confine Z, और सी है बोथ ए एंड बी। इसका राइट आंसर है D, none of the above, none of the above. Question number तिरपन, ए ने कुछ हथियारबंद आदमियों को बिल्डिंग के बाहर खड़ा कर दिया और जेड को उसके अंदर बंद कर दिया और जेड को कह दिया भाई अगर बाहर जाएगा तो हम तेरे पे गोली चला देंगे, तो उसको रॉन्गफुली कन्फाइन कर दिया जेड को। तो तिरपन का राइट आंसर है बी। ये बुक में डी दिया हुआ था जो कि गलत था, लेकिन इसका राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है चौवन, A incites a dog to spring upon Z. A जो है किसी कुत्ते को जेड पर डालता है विदाउट जेड कंसेंट, जेड से पूछे बगैर, उसके कंसेंट के बगैर। If A tends to cause injury, A का जो है ना उनको घायल करने का इरादा, फियर और एनाइनेस टू जेड। तो इसमें क्या आएगा चार ऑप्शन में से? इसका सही आंसर है C, A uses criminal force to Z. Z के अगेंस्ट जो है ना उसने क्रिमिनल फोर्स का इस्तेमाल यूज किया है। अगला क्वेश्चन है 55, A causes cattle, A causes cattle to enter upon the field belonging to Z. A जो है जेड के खेतों में पशु छोड़ देता है, intending to cause and knowing that he is likely to cause a damage to Z crop. उसको पता है कि तू जेड की फसलों को नुकसान पहुंचा रहा है, तो उसने ए ने क्या कमिट किया है? ए हैज कमिटेड मिसचीफ, एक तरह की उन्हें शरारत करी है ना, मिसचीफ के तहत उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो सकता है। छप्पन, from which of the following countries the constitution of India has borrowed the power of judicial review. Judicial review की पावर किस देश की कॉन्स्टिट्यूशन से ली है इंडिया ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में? यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन। तो छप्पन का राइट आंसर है सी। 57, enforcement of which of the following articles of constitution of India can not be suspended even during the proclamation of emergency. इनमें से कौन सा जो है ना फंडामेंटल राइट जो है इमरजेंसी के दौरान भी इनफोर्सेबल रहता है, यानी लागू रहता है और उसको सस्पेंड नहीं किया जा सकता। इसका सत्तावन का राइट ऑप्शन है B, right under article 20 and 21, ये इमरजेंसी में भी सस्पेंड नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन है 58, which of the following provision of the advocate act 1961 provides for the power of Bar Council of India to withdraw to itself any proceeding for disciplinary action pending before any state bar council. किसी भी स्टेट बार काउंसिल के सामने पेंडिंग कोई डिसिप्लिनरी अनुशासन की कार्रवाई को विड्रा कर सकती है। बीसीआई को पावर देता है ये सेक्शन 36 का सब सेक्शन 2।
किसका? एडवोकेट एक्ट 1961 का। तो अट्ठावन का राइट आंसर है सी। अगला क्वेश्चन है उनसठ, which court or authority has the power to punish any person for contempt of the National Company Law Tribunal. National Company Law Tribunal के कंटेम्प्ट के मामले में सजा देने के लिए किस कोर्ट या अथॉरिटी को पावर है? वो है National Company Law Tribunal. National Company Law Tribunal को पावर है। तो इसका उनसठ का राइट आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है sixty, which of the following is not a vested interest. इनमें से कौन सा वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है? इसका राइट आंसर है C, A stipulates that title in a property shall pass to C if he marriage B. यदि वह बी के साथ शादी करता है तो मैं सी को प्रॉपर्टी का राइट ट्रांसफर कर दूंगा। तो ये इज नॉट वेस्टेड इंटरेस्ट का केस। अगला क्वेश्चन है sixty one, which of the following is wrong in respect of the law of copyright. Copyright के कानून के तहत इनमें से कौन सा जो है ना रॉन्ग है? इसका इकसठ का सही आंसर है C, there is no copyright in a government work. सरकारी काम में कोई कॉपीराइट नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है 62, यानी ये जो स्टेटमेंट थी ये रॉन्ग थी, आपने यही बताना था इनमें से कौन सी रॉन्ग है। अगला क्वेश्चन है 62, under the Indian Evidence Act the character of a person is not relevant. किसी भी आदमी का चरित्र रिलेवेंट नहीं है इंडियन एविडेंस एक्ट के अनुसार। In which of the following cases D का राइट आंसर है character affected the amount of damages in civil case. Character affected the amount of damages in civil case, इसमें रिलेवेंट नहीं है। अगला क्वेश्चन है 63, which one of the following is primary evidence. इनमें से कौन सा प्राइमरी एविडेंस है? Document produce for the inspection of the court. जो कोर्ट के सामने डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस किए इंस्पेक्शन के लिए वो प्राइमरी एविडेंस में आते हैं। अगला क्वेश्चन है 64, the Consumer Protection Act 1986 came into effect on. Consumer Protection Act 1986 कब लागू हुआ था? 24 दिसंबर 1986 को। ये 24 दिसंबर उन्नीस सौ। अगला क्वेश्चन है 65, Which one of the following sections of Consumer Protection Act 1986 defines the term consumer? Consumer को किस एक्ट के तहत डिफाइन किया है? ये, अ, जून 2018, दिसंबर 2018 में भी आया था और ये 19 में भी आया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये सेक्शन 2 का सब सेक्शन 1 डी के तहत डिफाइन किया गया कंज्यूमर को। अगला क्वेश्चन है 66, the principle of law of taxation that no tax shall be levied or collected except by authority of law. कानून के अधिकार के अलावा कोई भी टैक्स कैलकुलेट नहीं, अ, कलेक्ट नहीं किया जाएगा। इट इज कंटेंट अंडर, किस आर्टिकल के अंडर ये जो है ना कंटेंट है, प्रावधान है इसका। आर्टिकल 265 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जो अपने संविधान की आर्टिकल 265 है उसके तहत ये बात कही गई है। अगला क्वेश्चन है 67, under which section of Income Tax Act income of other persons are included in assessee's total income. मतलब किस सेक्शन के तहत जो है दूसरे की इनकम असेसी की इनकम में ऐड होती है। तो इसका राइट आंसर है डी, सेक्शन 60 से 65। ये भी 2-3 साल से रिपीट हो रहा है क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है 68, under which of the following articles of the Indian constitution parliament is empowered to legislate with respect to a matter in the state list in national interest. जो अपने संविधान के अंदर कंकरेंट लिस्ट है उसके तहत स्टेट को, राज्य को और केंद्र को दोनों को कानून बनाने का अधिकार है, और राज्य के हित में केंद्र जो है ना कंकरेंट लिस्ट से कानून बना सकता है। ये कौन सा आर्टिकल कहता है कॉन्स्टिट्यूशन का? आर्टिकल दो सौ उनचास। तो अड़सठ का सही आंसर है A. In which of the following cases the court has laid down the right in life does not include right to die. किस केस में एक ने अपनी मृत्यु इच्छा के लिए केस डाला था ज्ञान कौर ने, अब मैं मरना चाहती हूँ, मेरे को मरने की इजाजत दी जाए, मुझे राइट टू डाई है, लेकिन कोर्ट ने मना कर दिया कि राइट टू लाइफ में राइट टू डाई कवर नहीं होता। उनहत्तर का राइट ऑप्शन है बी। अगला क्वेश्चन है 70, the question whether a bill is a money bill और नॉट इज डिसाइड बाई, ये कौन डिसाइड करता है कि ये बिल मनी बिल है या मनी बिल नहीं है? The speaker, Lok Sabha, Lok Sabha का स्पीकर ये डिसाइड करता है। तो 70 का सही आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है decision under 10th schedule is taken by, 10वें शेड्यूल के तहत कौन निर्णय लेता है? Presiding officers of the houses, जो लोकसभा और राज्यसभा है उनको हाउसेज बोलते हैं, उनके प्रेजाइडिंग ऑफिसर निर्णय ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन है 72, in which of the following cases the Supreme Court held that an international commercial arbitration is one which has its juridical और legal seats of arbitration outside India. ये इनमें से किस केस में कहा है सुप्रीम कोर्ट ने? ये केस था Bharat aluminium company versus Kesar aluminium technical services inclusive 2012 9 supreme court 552। इसका 72 का राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है 73, which of the following provisions of the Hindu succession act 1956 lays down, यानी हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 जो है ना कौन सा, अ, सेक्शन इस चीट के लिए लिया गया है? यह है section 29 of the Hindu succession act 1956, यानी 73 का राइट आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है 74, which one is a foreign award, विदेशी अवार्ड कौन सा है? An award passed in a foreign seated arbitration. 74 का राइट आंसर है बी, यानी जो अवार्ड बाहर बैठ के दिया जाए। अगला क्वेश्चन है 75, if a man marriage a girl, यदि एक आदमी लड़की शादी करता हो with in his prohibited relationship, जो उसके अपने जो पिंडाज हैं उसके तहत ये प्रोहिबिटेड है, मना है। And his custom does not permit, और उसके जो है ना कस्टम रीति रिवाज भी ये इजाज़त नहीं देते। Such a man would be punished under, ऐसे आदमी को किस सेक्शन के तहत सजा दी जाएगी? ये section 18 B of Hindu marriage act 1955। ऐसे व्यक्ति को जो पिंडाज के तहत शादी करता है, जो कस्टम भी अलाउ नहीं करते, उसको section 18 B Hindu marriage act है उसके तहत सजा दी जाएगी। Which section of the Hindu Marriage Act 1955 provides that a child from a void marriage will be legitimate? Hindu marriage act 1955 का कौन सा सेक्शन कहता है कि कोई बच्चा जो वॉइड मैरिज से हो रहा है पैदा, वो लेजिटिमेट है, जायज़ है? यह सेक्शन 11 कहता है, इसलिए 76 का आंसर है।
अगला क्वेश्चन है 77,
Under which one of the following section of CrPC police officer is under obligation to inform the accused ground of right to bail? यानी मुजरिम को पुलिस अधिकारी बताएगा कि आपको जमानत लेने का अधिकार है। ये कौन सा सेक्शन है? सेक्शन 50 है, जो कि पुलिस ऑफिसर, अ, ऑब्लिगेटरी है, उसको बताएगा मुजरिम को। तो 77 का राइट आंसर है बी।
अगला क्वेश्चन है 78,
Under what circumstances court can issue an order for the attachment of the property of person absconding?
जो भगोड़े हैं
उनकी संपत्ति की कुर्की किस सेक्शन के तहत करी जा सकती है? ये इसका राइट आंसर है, ये ए बी सी डी चार ऑप्शन है। Where the person to whom proclamation is issued is about to dispose of the whole of his property, यानी उसकी सारी प्रॉपर्टी पे प्रोक्लेमेशन है। और बी है where the person to whom proclamation is issued about to dispose of any part, उसकी संपत्ति का कोई भी पार्ट वो अटैच हो गया है किसी जजमेंट में। और तीसरा है where the person to whom proclamation is issued about to remove the whole और any part of his property, property का कोई भी हिस्सा या सारी property from local jurisdiction of the court, जो लोकल कोर्ट है उसके जुरिडिक्शन के तहत ऐसा प्रोक्लेमेशन हुआ। यानी तीनों बातें सही हैं, इसलिए इसका राइट आंसर है D, all of the above. अगला क्वेश्चन है 79, inherent power under section 482 CrPC can be exercise by the high court, यानी 79 का सही आंसर है सी, द हाई कोर्ट। अगला क्वेश्चन है 80, it is prove that a man has not been heard for Khalistan by those who would naturally have heard of him if he were alive. The presumption under section 108 of the Indian Evidence Act is that he is dead. जो इंडियन एविडेंस एक्ट की धारा 108 है उसके तहत प्रावधान किया गया है कि जो आदमी किसी दूसरे आदमी द्वारा अच्छी तरह जाना जाता था, अगर उसके बारे में कुछ समय तक न सुना जाए तो उसे मृत घोषित कर दिया जाएगा। कितना पीरियड है वो? खालिस्तान में आएगा सेवन ईयर। अगर सात साल तक वो दिखाई नहीं देता और उसने कहीं सुनने में नहीं आता उसके बारे में तो उसको मृत घोषित कर दिया जाएगा। अस्सी का राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है eighty one, a dumb witness given his evidence in writing in the open court, such evidence would be treated. कोई बहरा आदमी है अपनी गवाही देता है कोर्ट में लिखित रूप में, तो उस गवाही को कौन कैसी गवाही माना जाएगा? ओरल एविडेंस, ओरल एविडेंस। अगला है क्वेश्चन बयासी, which of the following is not a public document, यानी कौन सा जो है ना सरकारी दस्तावेज नहीं है, ये बताना है आपने चार में। Bank books, bank books are not public documents, वो उसका अपना प्राइवेट डॉक्यूमेंट है, उसको जो है ना पब्लिक डॉक्यूमेंट में काउंट नहीं किया जाएगा।
अगला क्वेश्चन है
83, the land acquisition act अठारह सौ चौरानवे कैम इनटू फोर्स ऑन, जो भूमि अधिग्रहण कानून जो है अठारह सौ चौरानवे कब लागू हुआ था? एक मार्च अठारह सौ चौरानवे को, यानी फर्स्ट डे ऑफ मार्च अठारह सौ चौरानवे। तिरासी का सही ऑप्शन है सी। अगला क्वेश्चन है 84, which of the following sentence can the court of session pass, इनमें से कौन सी सजा जो है ना कोर्ट ऑफ सेशन पास करता है? Any sentence authorise by law but that sentence must be confirmed by the high court. कोई भी सजा सुना सकती है, मृत्युदंड को हाई कोर्ट द्वारा कंफर्म कराया जाएगा, इसलिए चौरासी का सही आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है 85, which of the following is not a requirement for a foreign judgment to be conclusive, इनमें से कौन सी रिक्वायरमेंट है फॉरेन विदेशी जो है फैसले को कंक्लूसिव बनाने के लिए नहीं चाहिए। It must be given on merit of case, ये तो ठीक है। It must be pronounced by a court of competence, ये भी ठीक है। It was not a obtained by fraud, ये भी ठीक है। It is by a court in an enemy country, यानी दुश्मन देश की अदालत द्वारा ये सुना हुआ नहीं होना चाहिए, इसलिए पिचासी का सही आंसर है डी। अगला क्वेश्चन है छियासी, ensuring the safety health and welfare of the employees is the primary purpose of the factory act उन्नीस सौ अट्ठानवे। जो सेफ्टी हेल्थ और वेलफेयर है एम्प्लॉयज़ का, इसका प्राइमरी पर्पज है इस एक्ट का, फैक्ट्रीज एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस, यानी छियासी का सही आंसर है सी। अगला क्वेश्चन है सतासी, in which case Supreme Court held that whether teacher are not workman, किस केस में ये डिसाइड किया था भाई टीचर वर्कमैन नहीं है। एक तो ये गोवा का जजमेंट है, Sundar Balam versus government of Goa, और ये दूसरा ये बता रहे हैं teacher are not work, University of Delhi versus Ramnath. मेरे हिसाब से तो इसकी राइट ऑप्शन होनी चाहिए।
जैसे क्वेश्चन 87 है,
इसमें एक गड़बड़ होगी, मैं दो डिसीजन दे दिए same. University of Delhi versus Ramnath, इसमें भी teacher is not a workman, और एक ये डी है Sundaram Balam versus government of Goa, इसमें भी ये डिसाइड किया गया था कि टीचर वर्कमैन नहीं है। अब ऑप्शन एक बतानी है, तो इसमें बी दिया हुआ है बुक्स में, वैसे डी भी है। अब यहाँ दो दिए और होते बी एंड डी तो ये सही रहता। अगला क्वेश्चन है 88, under section two C C of the industrial dispute act उन्नीस सौ सैंतालीस, क्लोजर मीन्स, क्लोजर किसको कहते हैं, ये क्वेश्चन ये पूछ रहा है। तो इसका 88 का सही आंसर है A, the permanent closing down of a place of employment और पार्ट देर ऑफ, उसकी कोई कुछ एक्टिविटी बंद कर देना या उसको बिजनेस को परमानेंट ही क्लोज कर देना, क्लोजर में आएगा। अगला क्वेश्चन है reference can be made during the pendency of the case. Case जब पेंडिंग चल रहा है तो उसके तहत रेफरेंस से मेड कर सकते हैं। नवासी का सही आंसर है A, the subordinate court refers the case to the high court for the latter's opinion on a question of law. जो सिविल कोर्ट है किसी क्वेश्चन ऑफ लॉ पे रेफरेंस से कर सकती है, हाई कोर्ट को रेफर कर सकती है ये डिसीजन लेने के लिए। अगला क्वेश्चन है 90, a person can apply for review of a judgement when, कोई भी आदमी रिव्यू के लिए कब अप्लाई करेगा? ये है he is aggrieved by a decree, decree से अगर वो नाराज है, एग्रीव्ड है, या order from which an appeal is allowed, जिसके अगेंस्ट अपील अलाउड है लेकिन वो अपील में गया नहीं। He is aggrieved by a decree और ऑर्डर, वो किसी ऑर्डर या डिक्री से नाराज है, from which no appeal is allowed, जिसके तहत कोई अपील जो है ना अलाउड नहीं है आगे, तो रिव्यू में जाएगा। तीसरा है सी है he is aggrieved by a decision on a reference from a court of small causes, यानी स्मॉल काजेज की कोर्ट है उसकी डिसीजन से एग्रीव्ड है, तो वहीं सिविल कोर्ट में सीनियर जज के पास जाएगा। जो सही है सारे ए बी सी, तो इसका आंसर है D, all of the above. अगला क्वेश्चन है 91, in which of the following cases the remedy of revision is not available. किस केस में जो है ना रिवीजन की रेमेडी अवेलेबल नहीं है, ये बताना है आपने इस क्वेश्चन में। तो पहला है cases in which first appeal lie, जिसमें जो है ना फर्स्ट अपील लाई करती है तो वहाँ रिवीजन नहीं डले। Cases in which second appeal lie, जिसमें सेकंड अपील अलाउ हुआ वहाँ भी रिवीजन नहीं डलेगा। इंटरलोक्टरी ऑर्डर, इसमें भी रिवीजन नहीं डलता है। तो तीनों सही हो गए, तो इसका राइट आंसर है D, all of the above.
अगला क्वेश्चन है, effect of not negotiable crossing is mentioned under, किसके तहत मेंशन है ये नॉट नेगोशिएबल? ये है सेक्शन 130, तो इसका राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन है 93, section 16 of the negotiable instrument defines, section 16 है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का क्या डिफाइन करता है? Endorsement in full and endorsement in blank. Section 16 के तहत ये प्रावधान है, endorsement in full, endorsement in blank. अगला क्वेश्चन है the liability under section 138 of the negotiable instrument act, ये पिछले 4 साल से आ रहा है क्वेश्चन, 1881 इज स्ट्रिक्ट लायबिलिटी, तो ये स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में आएगा। अगला क्वेश्चन है the objective of land acquisition act अठारह सौ चौरानवे आर, जो अठारह सौ चौरानवे भूमि, भूमि अधिग्रहण कानून है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? An act to amend the law for the acquisition of land, यानी एक एक्ट है जो कानून को जो ना सुधारने के लिए फॉर पब्लिक पर्पजेज, जनता के पर्पज के लिए और कंपनीज के लिए। इसका राइट आंसर डी है, पिचानवे का डी सही दे रखा है। छियानवे, under which one of the following section of CrPC police officer can arrest an accused without warrant, ये भी रिपीट हो रहा है पिछले 4 साल से, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेक्शन 41 है ये। Which one of the following court under the criminal procedure 1973 can try a murder, कौन सी क्रिमिनल कोर्ट मर्डर के केस को ट्राई कर सकती है, ये बताना है आपने। ए है judicial magistrate first class, B है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट, सी है court of session. Court of session he try कर सकती है, इसलिए क्वेश्चन नंबर सतानवे का सही आंसर है सी, कोर्ट ऑफ सेशन। अगला क्वेश्चन है 98, it deals with the international management and affairs of company, जो अंतर्राष्ट्रीय प्रबंधन और कंपनी के अफेयर हैं उसको क्या डील करता है, उनका होता है article of association, memorandum and article of association बोलते हैं, तो इसने मेमोरेंडम अलग कर दिया, तो बी ही राइट आंसर है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन। अगला क्वेश्चन है 99, public liability insurance act was enacted, public liability insurance act was enacted कब किया था ये एक्ट? इसका राइट आंसर ए है उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे में लागू, लागू किया था पब्लिक लायबिलिटी इंश्योरेंस एक्ट। आज का लास्ट क्वेश्चन है 100, environmental impact assessment EIA is mandatory under. देखो ये क्वेश्चन भी पिछले 4-5 साल से रिपीट होता जा रहा है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के तहत EIA environmental impact assessment किया जाता है। जहाँ भी कोई इंडस्ट्रियल एरिया सेटअप करना हो या वो कोई प्रोजेक्ट लगाना हो, सीईटीपी प्लांट बनाना हो, उसके लिए EIA clearance लेनी पड़ती है गवर्नमेंट से। गाइज मैं उम्मीद करता हूँ कि आज का सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा और अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमने ये पांच क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा दिए हैं, इनमें 500 क्वेश्चन हैं, इनको आप अच्छे से पढ़ लेना, आपका AIBE का एग्ज़ाम ज़रूर पास हो जाएगा। मैं एडवोकेट कृष्ण कुमार अब आपसे विदा चाहता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.